देखे कल एक संदिक्त के बारे में सुचना मिली थी जिसमें कि पुशर्थानादिकारी के पास कोई सुचना आई थी कि दरगा छेतर में कोई वेक्ति है जो रह रहा है उसके पास कुछ संदिक्ट मेटтесьरियल हो सकता है कुछ वैपन होने की बात थी कि उसके पास कुछ हतियार हो सकते हैं फिर बारूत भी हो सकता है क्योंकि हम लोग लगातार ही दरगा कि आस पास के सभी होटल धरमशलाएं लगाता है चेक करते रहते हैं उस क्रम में कल ये अलग से सूचना मिलने पर स्पेसिफिक होटल को चेक किया गया जहां पर हमें एक व्यक्ति मिला जो कि जिसके पास में कोई इस तरह की सामागरी नहीं पाई गई पर उसके पास तलवारें जरूर थी कुछ जो कि उसने अवयाद रूप से अपने पास रखे हुई थी बाकी कोई फायर आम उसके पास नहीं था और ना ही कोई विस्पोटक वाली बात सही निकली और क्योंकि तलवारें उसने अवयाद रूप से रखी हुई थी उसने और उसके साथियों ने इसलिए उनके खिलाब आमस एक्ट में मुकदमा दर्श करके करवाई की गई तक सामने नहीं आया लेकिन ये इस बात की संभावना जरूर है कि इनके आपसी कुछ रंधिश है कुछ लड़कों के साथ में हो सकता हमसे जगड़े करने की प्लानिंग कर रहे हूँ बाकी और क्योंकि आमस एक्ट के आमस जो फैर आमस होते हैं उनके बिना कोई किसी को इस खिलाबकार रहे हैं ये अलग अलग जगाओं के रहने वाले हैं और इनके विरुद और जो भी चीजे हैं प्रक्रान है वह अनुसंद्धान करके इंटरोगेट करके पता किया जाना है झाल झाल झाल